नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Lucent Classes में। मेरा नाम है नितिन कुमार। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डायरेक्शन सेंस के बारे में बात करेंगे कि डायरेक्शन से रिलेटेड और डिस्टेंस रिलेटेड जो हमारे रीजनिंग में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सब के बारे में हम लोग शॉर्ट ट्रिक्स और कॉन्सेप्ट के बारे में जानेंगे, जो कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कभी भी कहीं भी डाउट नहीं होगा डायरेक्शन के क्वेश्चन में बनाने में। अगर बात करें डायरेक्शन के बारे में या डिस्टेंस के बारे में, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि इस वीडियो में हम वो सभी क्वेश्चन को अटैम्प्ट करेंगे और सारे क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे कि हमें उसको किस तरह से सॉल्यूशन मतलब सॉल्व करना चाहिए। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको यहाँ जाने को बहुत कुछ मिलने वाला है। साथ ही साथ आप हमारा चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस वीडियो की जो भी PDF है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी the Lucent classes, या फिर हमारे WhatsApp group में मिल जाएगी जो कि हमारे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है वहाँ पर। चलिए फिर शुरुआत करते हैं। बात करें दोस्तों कि डायरेक्शन के जो क्वेश्चन होते हैं आपके एग्जामिनेशन में दो तरीके से पूछे जाते हैं, पहला डिस्टेंस से और दूसरा आपका डायरेक्शन से। डिस्टेंस से कहने का मतलब कि अगर आपको कभी-कभी क्वेश्चन में देखोगे कि मान लो एक राम है जो कि फोर मीटर वो ईस्ट की तरफ चला, फिर चला थ्री मीटर, मान के चलो थ्री मीटर साउथ की तरफ चला, तो वो टोटल डिस्टेंस कितना चल गया अपने इनिशियल पॉइंट से। ठीक है, मान के चलो ये इसका इनिशियल पॉइंट है और ये इसका फाइनल पोजीशन हो गया। ठीक है, तो कितना डिस्टेंस चला गया, ठीक है, ये आपको कैलकुलेट करना है। तो इस तरह से क्वेश्चन हम लोग का पूछे जाते हैं। साथ ही साथ कभी-कभी क्या होता है कि आपसे ये पूछा जाएगा कि बताना है आपको कि डायरेक्शन के बारे में, इसी में पूछ दिया जाएगा कि बताइए जो अपने इनिशियल पॉइंट से जो राम चला था फाइनल पोजीशन पे, इसके रिस्पेक्ट में वो किस डायरेक्शन में है। ठीक है, आपसे ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है। या फिर आपसे पूछा जाएगा शैडो टाइप का कि मान लो कि दो दोस्त हैं, एक दूसरे की तरफ फेस किए हुए हैं, मॉर्निंग का टाइम है और वो बात कर रहे हैं। ठीक है, आपको बताना है कि जो पहला दोस्त है उसका जो शैडो है दूसरे दोस्त के राइट में पड़ रहा है, तो उसका फेस किधर होगा जो उससे बात कर रहा है सामने वाला जिसका शैडो पड़ रहा है, या फिर जो जिसके बगल में शैडो पड़ रहा है उसके सामने वाला दोस्त का, उसका शैडो सॉरी उसका फेस किस डायरेक्शन में होगा। तो इस टाइप के आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कभी-कभी आपको क्लॉक टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो में हम लोग सभी बात करेंगे, सभी को बात करेंगे कि कैसे इसको सॉल्व करते हैं। देखो ट्रिक हमें रटने की ज़रूरत नहीं है, उतना ही भर जितना भर हमारा काम चल जाए। आपने बहुत सारे यूट्यूब पे भी देखे होंगे, बहुत सारे वीडियो, बहुत सारे ट्रिक्स होते हैं इसको सॉल्व करने के लिए। अरे कितना ट्रिक्स याद करोगे यार, कॉन्सेप्ट याद रखो बहुत है, बस समझने की कोशिश करो। ट्रिक्स याद करोगे आप भूल जाओगे, फिर वही बात हो गया रटने वाला। ठीक है, तो हमें रटना नहीं, हमें समझना है। ठीक है, तो आप बात करें कि किस तरह से आपको कोई चीज़ बेसिक पॉइंट जो आपके माइंड में रखने होंगे, आपको याद रखने पहले कि डायरेक्शन की में ये होता है नॉर्थ यानी आपका उत्तर, ये होता है साउथ यानी दक्षिण, ये होता है आपका ईस्ट यानी पूरब, और यह हमारा होता है वेस्ट यानी बात करें तो पश्चिम। ठीक है, अब इसी में जो हमारे कोऑर्डिनेट बात करें कि जो हमारे कार्डिनल पॉइंट होते हैं, जैसे कि north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट, ये हमारे हो गए फोर कार्डिनल पॉइंट। तो इस सब के बारे में आपको थोड़ा बहुत मतलब नॉलेज होना चाहिए। साथ ही साथ आपको ये भी नॉलेज होना चाहिए कि जो बात करें कि अगर इस डायरेक्शन में बात करें कि अगर नॉर्थ ईस्ट साउथ अगर वेस्ट दिया है तो ये जो आप देख रहे हो कार्डिनल डायरेक्शन पॉइंट, तो ये 90 डिग्री बनाता है, ठीक है। और इसी का मान कर चलो कि ये अगर नॉर्थ ईस्ट है तो ये हमारा टोटल कितना एंगल हो गया, 45 डिग्री, ठीक है। आपको और चीज़ बता दें कि आपको एक और चीज़ आपको माइंड रखनी होगी कि अगर आप राइट की तरफ क्लॉकवाइज चल रहे हो, मान के चलो नॉर्थ से आप चलना शुरू किए हो, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन राइट से मूव कर रहे हो, ठीक है, तो ये आपका बात करें तो ये हमारा हो गया 45 डिग्री, 45 डिग्री मतलब मिलके 90 डिग्री हो गया। उसी तरह से बात करें कि अगर आप लेफ़्ट साइड से भी चलते हो तो सेम एंगल और सेम डायरेक्शन होता है, ठीक है, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि आपका अचानक बात करें तो 60 डिग्री हो गया, 70 डिग्री हो गया, ऐसा कभी नहीं पूछा जाएगा। माइनर ही ऐसा होता है जो पूछा जाता है, लेकिन ज़्यादातर 90, 90 डिग्री पूछा जाएगा, 45 डिग्री पूछा जाएगा, इससे ज़्यादा कहीं नहीं पूछा जाएगा। और अप्रॉक्स में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे पूछ दिया जाएगा। आपको अनुमान लगाना है कि हाँ अगर 42 डिग्री पूछा है तो कहाँ हो सकता है, ठीक है। बस इतना ही समझना है और कुछ नहीं है इसमें, बाकी सब फिजूल की बातें हैं। जैसे कि आप ये क्वेश्चन को देखो कि मान के चलो कि आप मूव करते हो 4 मीटर टुवार्ड्स ईस्ट, तो आप ईस्ट की तरफ मान के चलो ये हमारा नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट है, ठीक है, तो ये हमारा ईस्ट में आप 4 मीटर चले, ठीक है। फिर बोल रहा है कि आप फिर 3 किलोमीटर आप चलते हो नॉर्थ की तरफ, मतलब ये हमारा हुआ नॉर्थ, फिर नॉर्थ की तरफ आप 3 किलोमीटर चलते हो, ठीक है। फिर आपको बताना है कि जो आपका डिस्टेंस था स्टार्टिंग पॉइंट से वो कितना था, ठीक है। स्टार्टिंग पॉइंट से कभी-कभी क्या होता है आपका टोटल डिस्टेंस पूछा जाएगा, ठीक है, कि आपने टोटल डिस्टेंस कितना चला, तो 4 प्लस 3 7, यानी टोटल हम 7 किलोमीटर चले, ठीक है, ये आपका टोटल डिस्टेंस पूछा जाएगा। लेकिन जब बात किया जाएगा कि आपके स्टार्टिंग पॉइंट से आपने कितना डिस्टेंस कवर किया, तो आपको एक पाइथागोरस थ्योरम का लॉ यहाँ लगेगा, जिसका फॉर्मूला होता है कि हाइपोटेनस का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस। अब बात करें कि हाइपोटेनस बेस परपेंडिकुलर क्या होता है, तो आप देख रहे हो कि जो नीचे का जो हम लोग बात करें कि अगर आप स्टार्टिंग पॉइंट चलना जैसे शुरू करते हो तो नीचे का जो बेस होता है इसको हम लोग बेस कहते हैं। फिर एक परपेंडिकुलर जो होता है ठीक यहाँ पे जहाँ 90 डिग्री बनता है, ठीक है, वहाँ पे परपेंडिकुलर होता है। सब में अलाउ नहीं होगा, ये केवल और केवल परपेंडिकुलर वहीं अलाउ होगा जहाँ हमारा 90 डिग्री बनता है, ठीक है। फिर ये हमारा होता है हाइपोटेनस। ऑलवेज याद रखना हमारा जो होता है हाइपोटेनस ऑलवेज ग्रेटर देन होता है हमारा परपेंडिकुलर बात करें परपेंडिकुलर और बेस से, ठीक है। हमेशा याद रखना ये जब तीन है, सॉरी चार है और ये तीन है तो ये हमेशा समझ लो पाँच होगा। मतलब एक एग्जांपल ले रहे हैं कि हमेशा ये दोनों से ज़्यादा होगा हाइपोटेनस, ठीक है। इस चीज़ को आप माइंड रखना। अब इसी का फॉर्मूला होता है कि देखिए इसका स्क्वायर हाइपोटेनस का स्क्वायर इज इक्वल टू पैथा ये पैर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ठीक है। अगर मान के चलो हाइपोटेनस दे रखा है, बेस दे रखा है और परपेंडिकुलर पूछ दिया तो सिंपल सा है perpendicular is equal to hypotenuse का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर, ठीक है। ये सिंपल सा लॉ है जो आपको कुछ फॉर्मूले होते हैं जो याद रखने होते हैं और ये बेसिकली हमने अपने ट्रायंगल लॉ में पढ़ा ही होगा, ओके। तो ये हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल में ये लॉ हमेशा यूज किया जाता है। तो देखो थ्री स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर यानी परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर यानी फोर का स्क्वायर इज इक्वल टू थ्री का स्क्वायर हमारा नाइन हो गया और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो गया, दोनों को जोड़ दिया तो ट्वेंटी फाइव हो गया। फिर जब हमारा ये ट्वेंटी फाइव हो गया तो ये हमारा ट्वेंटी फाइव रूट अंदर गया तो इसका हमारा आंसर आया फाइव, ठीक है। तो ये फाइव हमारा आंसर हो गया, यानी ये पाँच किलोमीटर अपने इनिशियल पॉइंट से मैं चला था। तो दोस्तों बहुत सिंपल है, ठीक है। अब बात किया जाए कि अगर डायरेक्शन के बारे में कि बताइए कि इसके रिस्पेक्ट में मान के चलो हम ओ देते हैं और ये पी हमारा फाइनल है, ठीक है। तो अगर हम पी से बात करें कि पी के रिस्पेक्ट में हम किस डायरेक्शन में हैं तो आपको कुछ इस तरह से बनाना होगा और देखना होगा कि हम किस डायरेक्शन में हैं, तो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको डायरेक्शन से भी पूछ दिया जाता है कभी-कभी, ठीक है। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन है कि अगर आपसे पूछा जाएगा कि मान के चलो एक भी है वो बीस किलोमीटर सॉरी बीस मीटर चला साउथ, ठीक है। तो ये मान के चलो भी है, ठीक है, वो बीस मीटर चला साउथ की तरफ, ठीक है, साउथ की तरफ। अब बोलता है कि उसने क्या किया कि लेफ़्ट टर्न लिया, ठीक है। अब लेफ़्ट टर्न लिया तो इसके रिस्पेक्ट में आपका लेफ़्ट इधर हो जाएगा, ठीक है। तो अब वो चला कितना, तो थर्टी, तो थर्टी मीटर ये चला। फिर उसने क्या किया, अगेन वो लेफ़्ट टर्न लिया, ठीक है, यानी अगेन वो लेफ़्ट टर्न लिया इधर, ठीक है। अब वो कितना चला, तो ये बीस मीटर चला, ठीक है, बीस मीटर चला। तो how far is he from starting point. अब देखिए यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे ये कितना फार है, कितना दूरी पे है अपने स्टार्टिंग पॉइंट से। तो जब यहाँ तीस है और यहाँ इक्वल डिस्टेंस यानी ये बीस भी है, ये ट्वेंटी है और ये भी ट्वेंटी है, तो ऑब्वियसली ये हमारा थर्टी मीटर चला, ठीक है। So B is the correct answer हम कह सकते हैं, ठीक है। आपको अच्छे से समझ में आएगा बात करें तो ये देखो, ठीक है, ये डायग्राम को देखो, मैं यही बनाया था अभी थोड़ी देर पहले। तो ये भी है जो कि अपने इनिशियल पॉइंट से चला और बीस मीटर चला, ठीक है, और साउथ की तरफ, ये हमारा साउथ हो गया, ठीक है। फिर तीस किलोमीटर, तीस लेफ्ट टर्न लिया और फिर चलना शुरू किया, तो ये हमारा ईस्ट के तरफ चलना शुरू किया, ठीक है, ईस्ट की तरफ चला कितना, तीस मीटर। फिर उसने क्या किया, फिर नॉर्थ की तरफ चला, ठीक है, बीस मीटर, ठीक है, लेफ्ट टर्न लेके, ठीक है।
फिर वो बता रहा है कि आपका इस ये, ये हमें लगाना है कि यह कितनी दूरी पे है, मतलब कि स्टार्टिंग पॉइंट से वो कितनी दूरी पे है, ठीक है। तो सिंपल सा है, जब ये बीस है ये बीस है, ठीक है, उसी तरह ये थर्टी तो ये भी थर्टी, ठीक है, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। आई होप आप समझ रहे हो, एक ट्रायंगल लॉ लग रहा है, ठीक है, ये हमारा ये इक्वल होता है, उसी तरह हमारा ये बात करें तो लेंथ हमारा इक्वल होगा, ब्रेथ इक्वल होता है, इसी तरह से यहाँ पे बताया गया है। आई होप आपको कन्फ्यूजन नहीं होगी, ये हमारे बेसिक्स है, आपने पढ़ा होगा सिक्स सेवन में। अब जैसे ये क्वेश्चन है, आपसे कभी-कभी इस तरह से डायरेक्शन बात करें तो पूछा जाता है, जैसे कि आप हो चार किलोमीटर आपसे आप चले ईस्ट के तरफ। मैं देखो एक एक क्वेश्चन आपको बताते जाऊंगा कि किस किस तरह से आपसे पूछे जाते हैं, और इतना ही अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो तो समझ लो डायरेक्शन, आप डायरेक्शन के क्वेश्चन और डिस्टेंस के क्वेश्चन को आप यूँ चुटकी बजा के हल कर लोगे, कुछ नहीं है। देखो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है आपका डायग्राम। सब ट्रिक को भूल जाओ, कुछ ट्रिक हमको याद नहीं रखना, हमको डायग्राम याद रखना है। जैसे जैसे क्वेश्चन कर रहा है हम वैसे वैसे डायग्राम ड्रॉ करेंगे बस। देखो किसी का आप फल तोड़ने से अच्छा है कि आप उसकी जड़ पकड़ लो, एकदम रूट पकड़ लो, तना पकड़ने से अच्छा आप क्या फल और तना पकड़ोगे, डायरेक्ट जड़ ही पकड़ते हैं ना, पेड़ का जड़ ही पकड़ लो, और वो जड़ आपका है क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व किया जाता है, ना कि ट्रिक आपको याद करना है। कुछ ट्रिक्स हैं जो कि आपको मैं बताया उसी तरह, लेकिन ट्रिक से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आप कॉन्सेप्ट को समझना। आप कॉन्सेप्ट को समझोगे नहीं तो आप कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते हो। कितना रटोगे, बहुत कुछ रटने के लिए जीके है, जीएस है और सब हम इसी तरह अगर हम, हम बात करें रीजनिंग और मैथमेटिक्स भी रटने लगे तो हमारा तो काम तमाम हो जाएगा। कितना रटेगा दिमाग, ऑलरेडी इतना प्रेशर है एग्ज़ाम का, <laughs> वो बेरोजगारी का, ऊपर से ये सब और हम लोग करने लगेंगे तो ब्लास्ट हो जाएगा, समझ रहे हो आप, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट को समझिए, जिस तरह इसको हम बता रहे हैं कैसे सॉल्व किया जाता है, बस एक पेन उठा लो और एक पेपर ले लो, बस जैसे क्वेश्चन कर रहे हैं वैसे ड्रॉ करेंगे। चार किलोमीटर चला किधर, तो चार किलोमीटर चला हमारा ईस्ट की तरफ, चलिए फिर वो चला, मैं चला I travel three kilometre towards north, फिर थ्री किलोमीटर यहाँ पे बात करें तो नॉर्थ की तरफ चले हम, ठीक है, थ्री किलोमीटर। अब कह रहा है कि in which direction I am from the starting point, हम किस डायरेक्शन में अपने स्टार्टिंग पॉइंट से हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग पॉइंट से हम किस डायरेक्शन में हैं, तो देखिए हम अपने स्टार्टिंग पॉइंट से हैं नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, क्योंकि हम स्टार्टिंग पॉइंट से हैं ना। देखिए स्टार्टिंग पॉइंट से हम किस डायरेक्शन में हुए हैं, ठीक है। इस तरह से अगर हम बात करें कि अगर हम इस तरह से ईस्ट की तरफ चले, फिर उसके बाद हम नॉर्थ की तरफ चले गए, ठीक है, इस इधर की तरफ, ठीक है, वही हम थ्री किलोमीटर, तो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से हम किस डायरेक्शन में हैं, तो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में। सिंपल सी बात, आपको ये डायग्राम ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, देखिए, ठीक है, ये देखिए स्टार्टिंग पॉइंट से मैंने क्या बोला था कि इसी तरह से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो हम स्टार्टिंग पॉइंट से नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में हैं, ठीक है। आप ज़रा कार्डिनल पॉइंट को याद कीजिए, ये नॉर्थ ईस्ट होता है, ठीक है, और ये साउथ ईस्ट होता है। उसी तरह यहाँ पे हमारा नॉर्थ वेस्ट होता है और यहाँ पे साउथ वेस्ट होता है, ठीक है। तो ये हमारा कार्डिनल पॉइंट हुआ, ठीक है, फोर कार्डिनल पॉइंट। सो आपको ये सब कुछ याद रखना होगा, ठीक है।
अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आपको बताते हैं कि आ, कैसे और सॉल्व करें और किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। कुछ कुछ चीज़ें जो आपको हमेशा अपने दिमाग में रखना पड़ेगा जब ये क्वेश्चन बना रहे हो। पहला कि आपको याद रखना होगा डायरेक्शन, जैसा कि मैंने बोला लेफ़्ट राइट याद रखना होगा जब आप सॉल्व कर रहे हो, फिगर को बना रहे हो। आप स्ट्रेट जा रहे हो, पॉजिटिव जा रहे हो, किधर है, क्योंकि देखो नॉर्थ के पॉजिटिव क्या होता है, साउथ, ठीक है। इस चीज़ को भी आपको ये माइंड में रखना है। सनराइज और सनसेट्स के बारे में भी याद रखना है। और ये जो हमारा फोर नंबर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ये हम थोड़ा वीडियो के एंड में बताएंगे इसको कैसे बनाते हैं, ठीक है, वीडियो के दौरान ही बताएंगे, तो इसको अभी टाइम लगेगा, ठीक है। अब बात करें कि देखिए ये को, एक क्वेश्चन आपको बता दे रहे हैं कि एक पर्सन है वो अपने पोजीशन पे है ए, ठीक है, एक person start from position है, एक पर्सन है अपने ए पोजीशन से मान के चलो चलना शुरू किया, तो वो अपना किधर चला, तो ईस्ट के डायरेक्शन में चला, ठीक है। मान के चलो हम ये ए पोजीशन है, ठीक है, अब यहाँ से हम चलें किसके डायरेक्शन में, हम ईस्ट के डायरेक्शन में चले। फिर कह रहा है कि then take a right turn, again the person take a left turn, ठीक है। बाद में क्या करता है, जो आदमी चलना शुरू किया वो एक राइट टर्न लेता है, फिर जाके वो राइट टर्न लेने के बाद लेफ़्ट टर्न लेता है और फिर वो चलना शुरू करता है। मैंने हिंदी में भी दे रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो पहले यहाँ से हम राइट टर्न लेते हैं, ठीक है, राइट टर्न लिए, फिर यहाँ से हमको लेफ़्ट टर्न लेना है, ठीक है, यहाँ लेफ़्ट टर्न लेना है। फिर कह रहा है लेफ़्ट टर्न लेने के बाद वो हम चलना शुरू किए, then again move 45 degree right, फिर अगेन हम 45 डिग्री राइट की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। अब 45 डिग्री राइट की तरफ जा रहे हैं, इसका मतलब एक minute, a person start from A position east की तरफ चला, ठीक है। फिर कह रहा है then he take right turn, right turn लिया, फिर again he take left turn, मतलब फिर वो अगेन लेफ्ट टर्न लिया, ठीक है। ये हुआ था गलती, हम सॉरी, एक मिनट इसको हटा दें। फिर 45 डिग्री यानी ये ये एंगल जो हुआ हमारा 45 डिग्री हुआ, ठीक है, क्योंकि यहाँ 45 डिग्री हुआ और किधर चला, राइट में, ठीक है। अब इसके राइट में बात करें तो ये राइट इधर हुआ, ठीक है, इधर इसका हो गया लेफ्ट और इधर हो गया इसका राइट, ठीक है। सो इधर चला, ठीक है, इधर चला, तो कह रहा है in which direction he is from starting point, वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट यानी ए से वो किस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो अपने ए से वो किस डायरेक्शन में है, तो ये हमारा किस डायरेक्शन में दिखा रहा है, तो अगर हम देखें इस डायरेक्शन में दिखा रहा है, यानी साउथ ईस्ट डायरेक्शन में ये हमारा दिखा रहा है, ठीक है। अब चलिए हम आपको फिगर दिखाते हैं, तो देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है, देख रहे हो ना आपने यहाँ पे, यानी ये इधर की तरफ है, तो ये हमारा किस डायरेक्शन में है, तो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से यानी ए पोजीशन में वो फोर्टी फाइव डिग्री मुड़ा, तो यानी साउथ ईस्ट डायरेक्शन में है। बहुत सिंपल था, कितना फिगर की तरह सॉल्व किया, हमारा भी फिगर कुछ लुक लाइक दिस, मतलब इसी तरह दिखने वाला था, ठीक है।
अब देखिए एक और क्वेश्चन है, इससे ज़रा आप सॉल्व करो, ठीक है। ये भी बहुत आसान है एकदम, जैसा मैंने बताया कि डायग्राम के साथ सॉल्व करोगे तो ज़्यादा बेटर होगा, ट्रिक से समझने से अच्छा ज़्यादा सा डायग्राम से समझिए, ठीक है। सिंपल, सिंपल सा है। तो दोस्तों यही ज़रा क्वेश्चन है, आप ज़रा इसे सॉल्व करो, ठीक है, वीडियो पॉज करके मैं आपको बताता हूँ। इसे भी सिंपल एक डायग्राम की तरह जैसे जैसे क्वेश्चन कहेगा मैं वैसे वैसे डायग्राम बनाते जाऊँगा और ये देखो तुरंत पाँच सेकंड के अंदर सॉल्व हो जाएगा। जैसे कि पी कहता है, मतलब क्वेश्चन कहता है कि एक पॉइंट पे मेरा, मान के चलो ये है पी खड़ा है, ठीक है, एक पॉइंट पे, और ये सब किधर की तरफ देख रहे हैं, तो देखो इसमें क्वेश्चन में लिखा नहीं, लेकिन हम एज्यूम किए कि ये सभी के सभी मेरे एक ठीक सामने की तरफ देख रहे हैं, मतलब सामने नॉर्थ की तरफ फेस करके देख रहे हैं, ठीक है। तो हम सभी के सभी इधर ही देख रहे हैं, ठीक है। तो ये क्यू जो है हमारे पी के नॉर्थ साइड में खड़ा है, यानी अनदर पर्सन में क्यू वो है हमारे नॉर्थ साइड में खड़ा है, ठीक है, यानी इधर नॉर्थ की तरफ यानी क्यू खड़ा है, ठीक है। अब ज़रा देखो कि अगर हम बात करें north east south and west की, तो ये हमारा हो गया, अगर मान के चलो राइट अगर इधर देख रहा है तो इधर फेस किए हुए हैं, ठीक है, एक मिनट, इधर फेस किए हुए तो ये हमारा लेफ्ट हो गया, ठीक है। ये भी अगर इधर फेस किया हुआ है, ठीक है, इधर फेस किया हुआ है, तो इस हिसाब से ये राइट और ये लेफ्ट, ठीक है। सेम कंडीशन है यही, यही सेम कंडीशन यहाँ पे कि यहाँ पे दो अनदर पर्सन है, इसका कलर मैं ये लेता हूँ, अनदर पर्सन है जो कि क्यू का दोस्त है आर, ठीक है, वो क्यू के राइट साइड में खड़ा है, ठीक है, क्यू के राइट साइड में मतलब यहाँ पे कहीं खड़ा है, ठीक है, यहाँ खड़ा है। और एक अनदर पर्सन है एस जो कि पी का दोस्त है और वो पी के लेफ्ट साइड में खड़ा है, यानी यहाँ पे, ठीक है, वो यहाँ पे खड़ा है एस पी के लेफ्ट साइड में, ठीक है। अब बात करते हैं अगर इस तरह से, तो बता रहा है कि किस डायरेक्शन में एस हमारा आर के रिस्पेक्ट में खड़ा है, ठीक है, in which direction R is standing with respect to S, ठीक है। तो एस आर के रिस्पेक्ट में किधर खड़ा है, तो देखो ये हो जाएगा हमारा, बात करें कि फोर कार्डिनल पॉइंट्स की बात करें तो ये हमारा आर के रिस्पेक्ट में जो एस है ये हमारा खड़ा किधर, तो साउथ वेस्ट के डायरेक्शन में खड़ा है, ठीक है। ये डायग्राम को समझो, ठीक है, एक मिनट, ये डायग्राम को देखो, मैं इसी तरह समझाने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। ये हुआ यहाँ पे, ये हुआ यहाँ पे, तो ये साउथ वेस्ट के डायरेक्शन में खड़ा है। बहुत सिंपल था, पाँच सेकंड के अंदर सॉल्व हो जाएगा, कोई ट्रिक्स ट्रिक्स वगैरह कुछ नहीं होता है, बस केवल ट्रिक्स किस में काम करेगा तो केवल आपका सनराइज और सनसेट में आपका ट्रिक्स काम करते हैं, और, और उसी में आपको बहुत ज़रूरी भी है, ठीक है, क्योंकि उसमें ट्रिक्स के बिना हमको नहीं लगता कि कॉन्सेप्ट आपको अच्छे समझ में आएगा, और ट्रिक्स जो है हमारा सबसे बेहतर है हमारा टाइम बचाने के लिए, ठीक है। जैसे कि हम बात करें अब सनसेट्स के क्वेश्चन में और सनराइज़ के क्वेश्चन अगर आपसे पूछे जाते हैं तो कुछ चीज़ें हैं जो आपके माइंड में रखने पड़ेंगे। जैसे कि अगर टाइम होता है हमारा सनराइज़ का, तो एक इंसान अगर फेस किया है ईस्ट के तरफ तो उसका जो शैडो है डेफिनेटली उसके वेस्ट के तरफ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका एक बेसिकली बात करें तो नॉर्मल सा है, आपको पता होना चाहिए ये सब चीज़, ठीक है। और सनसेट होता है तो मान के चलिए जब सूर्य सूर्यास्त होता है तो उस वक्त क्या होता है कि एक इंसान का जो चेहरा होता है उसका जो शैडो अगर पड़ेगा तो वो उसके ईस्ट में पड़ेगा, अगर उसका चेहरा वेस्ट की तरफ होता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझना होगा, ठीक है। उसी तरह की अगर मैन है अपना फेस किया है नॉर्थ की तरफ, at a time of sunrise his shadow will be towards his left, इस चीज़ को आपको याद रखिएगा और यही ट्रिक्स है, ठीक है। अगर एक इंसान अपना चेहरा नॉर्थ की तरफ किया हुआ है तो उसका वो भी कब है, सुबह का समय, मतलब सनराइज़ के समय, मतलब सूर्योदय के समय, जब सुबह होती है, मॉर्निंग के समय, at a time of morning his shadow will be towards his left, ठीक है, उसके लेफ्ट में पड़ता है। अगर उसके लेफ्ट में अगर उसका दोस्त खड़ा रहता है और उसके दोस्त के बात करें, उसके दोस्त के उसका शैडो लेफ्ट में पड़ रहा है, तो इस हिसाब से अगर उसका जो दोस्त होगा उसका जो चेहरा होगा वो डेफिनेटली नॉर्थ में ही होगा, नॉर्मल सी बात है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको याद रखना होगा। जैसे कि अगर आपका दोस्त, ठीक है, आप उस आपका दोस्त का जो शैडो है अगर आपके राइट में पड़ रहा है और वो भी बात करें कि मॉर्निंग का टाइम है, तो डेफिनेटली जो होगा आपका जो फेस होगा वो आपका साउथ की तरफ होगा। और सनसेट के बारे में बात करें कि जब मतलब रात शाम होती है, जब सूर्यास्त होता है, तो ये डेफिनेटली जस्ट उल्टा हो जाता है। अगर उसका शैडो राइट में है, ठीक है, तो उसका जो फेस होगा वो हमारा साउथ की तरफ होगा, ठीक है। अब बारह बजे के बारे में बात करें तो उस उस वक्त क्या होता है कि सन जो होता है वर्टिकली होता है, उस वक्त कोई शैडो नहीं होता है, ठीक है, no shadow will be there. अब बात करें जैसे कि मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि जैसे यही क्वेश्चन को ले लो कि अगर इंसान एक खड़ा है, ठीक है, मान लो कि एक आदमी खड़ा है और वो अपना चेहरा नॉर्थ की तरफ किया हुआ है, तो एट ए सनराइज मतलब at a time of morning where he shadow be, मतलब उसका शैडो कहाँ होगा। देखो अगर उसका चेहरा नॉर्थ की तरफ है और जो सूरज है आपका मॉर्निंग टाइम, मतलब इस तरफ से आपका बात करें तो अगर यहाँ पे अगर सूरज है, ठीक है, यहाँ पे अगर सूरज है तो आपका इसका जो सन का जो इस पर लाइट पड़ेगा तो इसका डेफिनेटली शैडो इधर की तरफ जाएगा, ठीक है। मतलब बात करें कि उसके लेफ्ट में, मतलब ये लेफ्ट साइड में इसका शैडो जाना है तो उसका शैडो किधर जाएगा, वेस्ट की तरफ। कब, जब इसका चेहरा जो होगा हमारा नॉर्थ की तरफ है, ठीक है। उसी तरह अगर वो साउथ की तरफ फेस किया है तो साउथ की तरफ फेस किया है तो उसका जो शैडो होगा डेफिनेटली उस टाइम भी at a time of morning west की तरफ जाएगा। इस वजह से हम लोग वेस्ट की तरफ ले रहे थे। अगर at a time of evening की बात करें ड्यूरिंग द सनसेट्स यानी सूर्यास्त के समय, तो उसका जो शैडो होगा हमारे राइट की तरफ होगा, क्योंकि सन हमारा बात करें तो रात का समय मतलब शाम का समय वो हमारा चला जाता है वेस्ट की तरफ, और इस हिसाब से अगर उस पर लाइट पड़ती है इधर से तो उसका डेफिनेटली शैडो जो होगा हमारा ईस्ट की तरफ जाएगा। ओके, तो आपको इस तरह से कुछ पॉइंट्स आपको याद रखनी होगी कि मान लो कि आप ही हो, ठीक है, यहाँ पे आप हो और आपका दोस्त का शैडो राइट में पड़ रहा है, मतलब उसका शैडो जो इंसान आपका दोस्त, ठीक है, उसका शैडो आपके राइट में पड़ रहा है और मॉर्निंग का समय ड्यूरिंग सनराइज, तो आपका डेफिनेटली आपका जो शैडो होगा आपका तो वेस्ट में होगा, लेकिन आपका दोस्त का शैडो आपके राइट में पड़ रहा है, इस हिसाब से आपका चेहरा साउथ में होगा। और जो क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे ऐसे ही पूछा जाएगा कि बताइए आपका चेहरा किधर होगा, आपके दोस्त का चेहरा। अगर आपका दोस्त का पूछा जाए तो जस्ट अपोजिट, आपका चेहरा जब साउथ में है तो सिम-, सिंपल सी बात है, अगर हम दोनों एक दूसरे की तरफ फेस करके बातचीत कर रहे हैं तो मेरा हम मान के चलो मेरा चेहरा साउथ की तरफ है तो आपका दोस्त का चेहरा मान के चलो आपका चेहरा ही है तो आपका चेहरा नॉर्थ की तरफ होगा। ये बेसिकली सिंपल लॉजिक है। उसी तरह ड्यूरिंग सनसेट के बारे में बात करें तो आपका अगर मान लो आपका नाम हो रहा है यहाँ पे उस इंसान का जिसके बगल में शैडो पड़ रहा है, उसका नहीं, मान लो जो फेस कर रहा है शैडो, जैसे कि हम ही हैं, आप ही का शैडो फेस कर रहे हैं, मान के चलो आप खड़े हो, ठीक है, हम लोग आमने सामने बात कर रहे हैं और आपका शैडो मेरे राइट में पड़ रहा है, ठीक है, वो भी कब है, सनसेट का मतलब सूर्यास्त का समय है, ठीक है, इवनिंग का समय है, ठीक है, इवनिंग का समय है, तो आपका शैडो है मेरे राइट में पड़ रहा है, तो इस हिसाब से मेरा शैडो मेरे ईस्ट में पड़ेगा और मेरा जो चेहरा होगा वो डेफिनेटली नॉर्थ में रहेगा। तो इस हिसाब से अगर क्वेश्चन पूछेगा कि आपका शैडो क्या होगा तो डेफिनेटली आपका शैडो हमारे साउथ में पड़ेगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। जैसे कि यही क्वेश्चन है, आप इसे देखो, ठीक है, इसमें बोलता है कि मॉर्निंग का समय यानी बात करें तो सनराइज का समय है। अब उदय और विशाल है, एक दूसरे से बात कर रहे हैं, मतलब फेस टू फेस बात कर रहे हैं क्रॉसिंग के पास। अब विशाल का शैडो एग्जैक्टली किधर पड़ा, उदय के लेफ्ट में। मान के चलो यहाँ पे हम उसी कौन सा ट्रिक के बारे में बात करें तो यहाँ पे उदय का नाम लिए, ठीक है, उदय जो है फेस कर रहा है अपने दोस्त का शैडो लेफ्ट में, जो विशाल का शैडो है उदय के लेफ्ट में पड़ रहा है, ठीक है। मॉर्निंग का समय है तो यहाँ पे मेरा जो शैडो होगा, मतलब उदय का जो शैडो होगा, सॉरी उदय का जो शैडो होगा वो आपका वेस्ट में जाएगा, इस हिसाब से जो इसका उदय का चेहरा होगा वो हमारा नॉर्थ में रहेगा, ठीक है। तो यही क्वेश्चन पूछा है कि उदय का चेहरा किधर है, तो नॉर्थ में होगा भाई। अगर यही पूछ दे कि भाई विशाल का शैडो किधर होगा तो डेफिनेटली होगा कि जो विशाल होगा, अगर इसका अगर अपोजिट करेंगे तो जो विशाल का शैडो होगा, विशाल का शैडो वो डेफिनेटली हमारा साउथ में जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है, जस्ट अपोजिट। तो आई होप आप समझ गए होंगे, बहुत सिंपल था आई थिंक। अगर आपसे कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो हमको नहीं लगता कि आपको आपको कोई तकलीफ होगी इसे सॉल्व करने में, ठीक है। बहुत सिंपल था, इसमें कुछ हमको नहीं लगता है कि ज़्यादा डिफिकल्ट है समझने के लिए। देखिए कभी भी बात करोगे आप जब भी ना, तो देखना नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ यही पूछेगा, आपका चेहरा किधर है, आपके दोस्त का चेहरा किधर है, यही पूछेगा।
और इससे ज़्यादा इसमें पूछेगा नहीं। तो मैंने टोटल आपको बात करें तो तीन चार तरह का बता दिया। अब ये पांचवा तरह का बात करें तो ये देखिए, ये इस टाइप का घर क्लॉकवाइज अगर पूछा जाएगा कि कभी-कभी क्या होता है कि घड़ी वाला क्वेश्चन पूछा जाता है कि मान के चलो ये क्वेश्चन है कि the time in the clock is quarter past twelve. देखो यहाँ पे हिंदी में थोड़ा सा पढ़ने में दिक्कत होगा, यहाँ पे देखो यहाँ साढ़े बारह, जबकि साढ़े बारह नहीं क्वार्टर पास्ट ट्वेल्व मतलब कि सवा बारह होता है, ठीक है, मतलब बारह बज के पंद्रह मिनट, ठीक है। तो बारह बज के पंद्रह मिनट हमारा दिखा रहा है क्लॉक, ठीक है, घड़ी दिखा रहा है। अगर हमारा जो घंटा है यानी if our hand का पॉइंट जो है हमारा ईस्ट के घंटा यानी ये, ठीक है, घंटा यानी ये हो गया। अगर ये हमारा पॉइंट ईस्ट के तरफ है और सेमी क्लॉक है, और तो क्या होगा कि आपको बताना है कि which is the direction opposite to the minute है। तो आपको अब बात करना है कि जो मिनट हैंड है उसके विपरीत दिशा कौन सी है, ठीक है। मान के चलो कि अगर यहाँ पे अभी करंट पोजीशन में बात करें तो यहाँ पे जो है हमारा मिनट हैंड ईस्ट के तरफ है, तो विपरीत दिशा किधर होगी, तो इधर वेस्ट की तरफ होगी। बस यही क्वेश्चन पूछा है। तो क्या करना है आपको कि सिंपल सा इस चीज़ को आपको रोटेट कर देना है किधर, तो ये जब इस तरह से दिखा रहा है, बात करें कि अगर आपका बात करें कि आवर हैंड आपका ईस्ट की तरफ है तो हमें इस चीज़ को ईस्ट की तरफ ले जाना पड़ेगा, मतलब बात करें तो इसको क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा, मतलब कुछ इस तरह से डायग्राम आपको घुमाना पड़ेगा। देखो शिफ्ट किए, आफ्टर शिफ्टिंग हमारा कुछ this is look like this, ठीक है, ये हमारा कुछ इस तरह से दिख रहा है, ठीक है। देखो आवर हैंड को हम ईस्ट की तरफ कर दिए, ठीक है, मिनट हैंड हमारा किधर चला गया, साउथ की तरफ चला गया। अब मिनट हैंड जब हमारा साउथ की तरफ चला गया तो ये पूछ रहा है कि नहीं, हमको ये नहीं बताओ कि अब मिनट हैंड हमारा किस दिशा में है, ये बताओ कि उसके अपोजिट डायरेक्शन कौन सा होगा, यानी साउथ है तो इसका अपोजिट डायरेक्शन हमारा नॉर्थ होगा। सिंपल सा है, हमें नहीं लगता यहाँ पे कोई दिक्कत है समझने वाली, ठीक है। तो दोस्तों बहुत सिंपल था, आई होप आपको बहुत अच्छे से ये सब कुछ समझ में आया होगा। मैंने एक एक क्वेश्चन आपको बहुत सरलता से आपको बताया है और ये इस टाइप के क्वेश्चन आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का तैयारी करो, चाहे SSC, CGL, banking, railway, PO, कोई भी, कोई भी हो, अगर कभी भी डायरेक्शन डिस्टेंस से क्वेश्चन आता है आपका रीजनिंग में, तो अब है, अब हमको नहीं लगता आपको कभी प्रॉब्लम होगा। अगर अभी भी होता है तो प्लीज़ एक बार वीडियो को अच्छे से देखें। आपको चाहिए अगर हमारा ये PDF प्रैक्टिस के लिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे वेरियस नोट्स हैं, ये हमारे, ये तो आपको मिलेंगे ही, हमारे PDF जो भी वीडियो बना रहे हैं उसका तो PDF आपको मिलेंगे ही, साथ ही साथ आपको current affair, GK notes, English grammar के नोट्स और भी बहुत सारे स्टडी मटेरियल जो कि हमारे चैनल टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। और वो आपको हमारा जो मिलेगा लिंक वो हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, एक क्लिक पे ज्वाइन हो जाओ। कुछ नहीं है दोस्तों, बस पढ़ते रहिए, मन लगा के मेहनत करते रहिए। रीजनिंग कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है।
बस खुश रहना है, हमें निराश नहीं होना है, हताश भी नहीं होना है, ठीक है। बस आपको बस याद रखना है कि बहुत कोई ट्रिक होता है जिसमें आपको हमेशा याद रखना पड़ता है, सारे ट्रिक्स को आपको याद रखना ज़रूरी नहीं है। और मुझे नहीं लगता आप यार इतना सारा ट्रिक्स याद रखोगे तो आपका माइंड कितना रटेगा। इसलिए कुछ क्वेश्चन होते हैं जो समझने वाले होते हैं, कुछ रीजनिंग समझ, ज़्यादातर रीजनिंग हमें समझना ही चाहिए, कब तक याद करते रहेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इस वीडियो देख के, अब अच्छे से आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आया होगा, बस प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा था। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, thank you, have a good day.